नमस्ते दोस्तों चाया किचन में आप लोग का स्वागत है तो आज मैं आप लोगों को दही जमा के दिखाऊंगी इस तरह का देखिए कितना सुन्दर जमा है एक जरा भी पानी नहीं है तो मैं किस तरह करके जमाई हूँ पूरे वीडियो में बने रही है तो चलिए बनाना के लिए मैं ये एक लीटर गाय का दूद ली हूँ इसे मैं पहले थुड़ा सा उबाल ली हूँ तो आप मैं इसे उबाल का थुड़ा सा गाढ़ा कर लेती हूँ तो चलिए चुले पे चढ़ा देती हूँ तो देखिए दोस्तों मैं चुले पे चढ़ा दी हूँ तो इस त तो मैं नीचे अठान ली हूं। तो मैं दोड़ थंडाव ने देर थिक ज़ू अफेट कर चणनी से छान के भी ले सकते हैं। तो जल्दी हो जायागा गला तो धख्यर से फेट लेीं हूँ तो देही को मैं मेस कर ले हैं तो दूद हलका सा गरम हीज़ाँ सा छाहिए तक आप को उंगलिया इसतरा करके रख सके उतना ही गरम तो आम मैं देही को दे देती हूँ अब अच्छे से दही को दूद के साथ मिला लेती हूँ तो दही को मैं दूद के साथ अच्छे से मिला ले हूँ तो चलिए अब मैं किस वर्तन में दही जमाऊंगी वो दिखाती हूँ तो देखिए दोस्तों मैं एक इस्टिल का कटोरा ले हूँ इसी से आपलों को दही जमा के दिखाऊंगी, आप मिट्टी का बर्स्तम से भी जमा सकते हैं, ताब मैं इसे कुकर में रख लेती हूं, कुकर के अंदर, मैं कुकर को हल्का सा गरम कर ली हूं, इसी में जमाऊंगी, ताब मैं दूद को दे देती हूं, अब मैं इस तरह का प्लेट ली हूँ ताकि यह बहुत आसानी से कुकर के अंदर में चला जाए इसलिए मैं इस तरह का लिए हूँ अब इस तरह करके ढग देती हूँ तेक में कपड़ा ली हूँ इसे मैं अच्छे से जाम कर देती हूँ अब मैं ढखकान लगा देती हूँ अब मैं इसे पूरे रात तक रख देती हूँ तो देखिए दोस्तों मैं पूरे रात भर धही को जमने के लिए रखी थी तो अब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ तो देखिए दही बहुत अच्छे से जम गिया है देखिए कितना सुन्दर देखिए बहुत अच्छे से जम गिया है अब मैं आप लोगों को काटके दिखाती हूँ तेख मैं चम मच ली हूँ आप लोगों काटके दिखाने के लिए तो देखिए कितना सुन्दर बना है देखिए कितना सुन्दर लग रहा है एक ज़रा भी पानी नहीं है देखिए तो ये में खट्टा दरी बनाई हूँ आप लोग चाहे तो मीठा डाल के भी बना सकते हैं तो मेरा दरी बनाने का तरीका आप लोग को कैसा लगा कॉमेंट करके जरूर बताईएगा अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक सियर सस्क्राइब करना नहीं भूले देगा तो चलिए फीर मिलती हूं एसी एक नई रेसिति में अगर में तो कि अगर में है